आर्थिक वर्ष द्वेजार अठ्थान लाई प्रातमिक्ता दिदे अर्थ तंद्र विस्तार माँ सोयक पूगने गरी तरलता ब्यवस्थापन गरीने च… आर्थिक वर्ष दुजार अठत्तर उनानसी मां कम्ती मां साथ मेना को बस्तु तथा सेवा आयत दान्न पर्याप्त बिदेशी बिनिमय संचिती काईम हुने गरी मौद्रिक तथा बाईय चेत्र ब्यवस्थापन गरीने छौ। प्रचलियत मुल्य को कुल गाहरष्त उत्पादन लाई मौद्रिक प्रच्षेपन को आधार को रूप मली आर्थिक वर्ष 2089 शीमा विस्तित मुद्रा प्रदायको विस्तार अठार प्रतिशत र नेजिते छेत्रतरको को करजा विस्तार उन्नाइश प्रतिशत होने उपकरन रूप। दोई प्रतिशत रा नितिगत दर्गो रूप मरएगो रिपोदर लाई तिन परिशत बाडब विर्दिगरी थिन दसमलपक चास परिशत कायम गरी ने छा। एक करोड बंदा कम रकम का करजा प्रभाह गरनू परने 15 परिशत को निवनत मनुपात को विदिवान ब्यवस्ता लाई निरंतरता दियेको छौ। क्रिशी लगू तथा घरूली छेत्रमा करजा प्रभाह लाई थब प्रोशायत गरनौ गाउं पालीका तथा नगर पालीका को सरकारी कारवार संचालन गरने बाणी जे ब्यवस्ता मिलाई ने छौ। विदिय संस्ताहरले प्रभाह गरने बिपन्न बर्ग करजा समयन दि विद्यमन ब्यवस्ता मा आवसे परिवा अर्जन गर दै यस्तो करजा लगू घरेलू शानात्ता मजवला उद्यूग ब्यवस्ताह समयन गर दै लगीने छौ। विपन्न बर्ग करजा COVID-19 को कारण परेटन छेत्रमा रोजगारी गुमायका ब्यक्ती सुरजगार होने गरी ब्यवसाय संचालन गरना प्रभाह होने रुग 15 लाग समको करजा विपन्न बर्ग करजामा गरना गरना सकीने विवस्ताह मिलाई ने छौ। विद्धे संस्ताहर ले 1989 असार मसांत सम्मा करजा निचेप अनुपाद अधिक्तम 90 प्रचिशत काईम गरना परने विवस्ताह गरी विद्धेमान करजा सुरद परिचालन अनुपाद CCD रेश्वे समने विवस्ताह खार्यत गरी ने छौ। पुझी कोष को अंगा को रुप मा रहेका रिंडपत्र बाहेका रिंडपत्र रसापटि लाई उप्रक्त बमजम को करजा निचेप अनुपाद मा समाय जन गरना सकीने विवस्ताह गरी ने छौ। ब्राडबेंद प्रवर्दन गरी सर्वर साधन मा इंटरनेट पहुंच पुर्याउने गरी दुर्गम इस्तान मा शेवा पुर्याउने इंटरनेट शेवा प्रदायक संस्ताहर लाई विशेश पुनर करजा उपलब्द गराईने छौ। बानिजे बेंग घरले द्वेजार अशार मसान्त मा कायम गरन उपर्ने गरी तोकियेको छेत्र गत करजा अनुपाद COVID-19 को असर लाई दिर्श्टी गत गरी द्वेजार ना शी आशार मसान्त समा को लागी तोकियेको करजा अनुपाद एकमुष्टर रूप मा पुरा गरे उने बेवस्ता गरीने चा ब्याज पुँझी करण गरन एस बेंग बाड़ा पूर्वा स्विक्रिती प्राप्त ग्रेश अवधिमा राइकार निर्मान दिन आई जनमा प्रभाहित करजा को दिजार ना शी आशार मसान्त समा पाएको ब्याज पुझी करण गरन शकीने बेवस्ता मिलाईने चा नेपाल सरकार बाड़ा महामारी जन्य र्वक को उपचार को लागी माने ता प्राप्त खुब उत्पाधन गरने उध्योग इस्ता परना गरना बेंग त था वित्ते संस्तारु बाड़ा आधार दर्मा करजा अप्लभ दोने बेवस्ता मिलाईने बुक्तानी कारोबार को प्रबरदन का लागी विवेनना माद्यम हरुबाट होए बुगतानी कारोबार को सीमा पुन्रावलोकन गरिने चा। बिद्वीतिय बुग्तानी कारवार मा लागने शुल्क लाई उप्योक्त इस्तरमा कायम गरना नितिकत ब्यवस्ता गरीने चा। नेपाल सरकार लिए प्राप्त गर्ने राजसु र सबै प्रकार का बुगतानी बेंकिंग तथा विद्वत्य बुगतानी को माध्यम बाड़ गर्ने ब्यवस्ता को लागी आवसिक स्वाजी करण गरिने छा सरकारी कारवार गर्ने बेंक साखारू ले विद्धुतिय भुगतानी का उपायरो अवलमन गरिये सामाजीक सुरच्या बत्ता सम्मंदित ब्यक्तिले सजीलाई प्राप्त गर्न सकने ब्यवस्ता मिलाईने चा मनीचेंजर, विप्रेशर कमपनी, ओटल, ट्रावल, ट्रेकिंग, कारगो, एरलाइन्स लगायत का एस बेंक बाट बिदेशी मुद्रा कारवार गर्न स्विक्रिति पायका संस्तारू को मुद्रा कारवार अनुमति पत्र, द्वेजार उना नसी आशार सम्म नविकरण गर्दा शुल्क नलाग्ने ब्यवस्ता गरिने चा बिदेश मौद्रिक नितिको कार्यनेन बाट समस्टिकत आर्थिक तथा वित्य इस्थायतो कायम बै आर्थिक पुन्रत्तानमा सगावु पुगने विश्वास लिएको छा बिदेश सुरत परिचालन को दायरा फराकिलों हुदै उपलप्द बिदेश साधन उत्पादन अभिविदी रोजगारी शुजना उध्यम शिल्तार दिगवा आर्थिक विका सांसिल गर्ण तरप परिलाचित भई उत्पादन शिल अर्थ तंदर निर्माण मा समेत आर्थिक वर्षको मौधिर्ग निती जारी गरियेगो छा। अर्थ तंद्रमा बिगशित समस्टिकत आर्थिक तथा वित्य इस्थेति अनरूप मौधिक उपाए र नियमकिये व्यवस्ता अरुलाई समय साप्यक्छा र गतिशिल बनाउना मौधिर्ग नितीको त्रैमासि समय क्टिया गरी निते